दोस्तों कि आप जानते हैं एक ऐसे बच्चे के बारे में जिसका जन्म अपने माता पिता की मौत के चार साल बाद हुआ पर कैसे और किस देश में इस चिडिया को जेल में डाल दिया गया पर क्यों और ऐसा कौन सा देश जहां शराब पीकर गाड़ी चलाने पर दे दी जाती है मौत की सजा यदि नहीं जानते तो बने रहे इस नई वीडियो के आखिर तक मोबाइल की दुनिया में आईफोन का एक अलग हिरुत्वा है यही वज़े है कि फिल्म और वेप सिरीज में भी ज्यादतर करेक्टर आईफोन का इस्तिमाल करते हुए ही दिखाई देते हैं लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि फिल्मों में सिर्फ गुड करेक्टर ही आईफोन का इस्तिमाल कर सकते हैं वेलेंज को आईफॉन यूज़ करने के इजासत नहीं है। और ब्रियसली ये नियम एपल नहीं बनाए है। एपल को लगता है कि यदि कोई वेलेंज उसके प्रोड़क्ट को यूज़ करता है तो मार्केट में उसके प्रोड़क्ट की रेपुटिशन खराब होगी। इसी अमेजिंग फैक्ट पर वीडियो को प्लीज लाइक कर दीजे। बच्चे को जन दिया। बच्चे का नाम तियान तियान रखा गया। बच्चे को चीनी नागरिकता दिलवाने में भी उसके ग्रेंट पेरेंट्स को कानूनी लड़ाई लड़ने पड़ी। और कई DNA टेस्ट कराने पड़े। DNA टेस्ट से साबित हो जाने के बाद फाइनली तियान तियान को चीनी नागरिकता मिल गई। आपको जानकर हैरानी होगी कि वर्शन 1986 में दो किलोमीटर लंबी और 1.2 किलोमीटर चाओरी एक जील ने एक ही रात में ही 1700 इंसानों की जान ले ली। यह कातिल जील कैमरून में स्थित है और इसका नाम लेक नियोज है। कार्बन डायोकसाइड फैल जाने की वच्छे से इस जील के 25 किलोमीटर के दायरे में सफोकेशन होने की वच्छे से 1700 इंसानों की मौत हो गई। वर्श 1993 से 2009 के बीश तीन अलग-अलग देशों में हुए 6 मर्डर केसिस में पुलीस को एक ही महिला का डिया ने मिला। ये मर्डर आस्ट्रिया, फ्रांस और जर्मनी में हुए। पुलीस को लगा कि ये कोई अन्नों सीरियल किलर है जो कि इन लोगों की हत्या कर रही है। इस अन्नों महिला सीरियल किलर को फैंटम ऑफ हैली ब्रॉन निकनेम दिया गया। जब पुलीस ने अपनी जाच आगे ब कलेक्ट करने के लिए कॉटन बनाने का काम करती थी। तो साधारन से कॉटन की वजह से ये महिला सीरियल किलर की सस्पेक्ट बन गई। प्राचीन एथेंस में डेमुक्रेसी का एक ऐसा रूप मौझूद था जिसमें लोग अपने लीडर के सेलेक्शन के लिए वोट नहीं क के लिए वोट करते थे। जिन्हें वो समाज के लिए सबसे बड़ा खत्रा मानते थे। ये काम पूरी तरह से डेमुक्रेटिक प्रॉसस में होता था। इस एलेक्शन में जिसे जीत मिलती थी उसे एथेंस इसे 10 साल के लिए निकाल दिया जाता था। आपने देश के लिए कि ऐसी डेमोक्रेसी आज भी होती तो अच्छी होती एटलीस्ट हम उन्हें इलेक्शन लड़ने से रोकने के लिए वोट तो कर ही सकते थे वर्ष 2019 में एक दुकान में चोरी के आरोप में नीदलेंड की पूलीस ने एक छोटी सी चिडिया को गिरफतार किया इस परिंदे पर आरोप ये था कि जब इसका मालिक दुकान में चोरी कर रहा था तब ये उसके कंधे पर बैठी हुई थी मतलब कि ये दुकान में चोरी के समय चोर के साथ थी मज़े की बात ये है कि जब मीडिया ने इस चिडिया के बारे में रिपोर्टिंग की तब मीडिया ने इस चीडिया के पहचान चुपाने के लिए इसके चेहरे के उपर नियम अनुसार एक काली पट्टी भी डाल दी नमबर ट्री अमेरिका में डॉलर कोईन का यूज बढ़ाने के लिए अमेरिक सरकाण ने डॉलर कोईन प्रोग्राम की शुरुआत की इस प्रोग्राम के तहद डॉलर कोईन खरीदने वाले लोगों को फ्री फलाइट समयट कई तरह के आउफर मिल रहे थे इस offer का फायदा उठाने के लिए Americans लोग credit card का उप्योग करते हुए dollar coins खरीदने लगे coin खरीदने पर उन्हें जुलाब मिलता वो उसका फायदा उठाते और जब उनकी द्वारा खरीदे गए coin की delivery होती तब वो उन्ही coin से अपने credit card का बिल भर देते मतलब उन्हें बिना कुछ गवाए ही free flight मिल रही थी शराब पी कर गाड़ी चलाने के जुर्म में दुनिया के सभी देशों में कोई ना कोई सजा जरूर है कहीं चालान काट कर छोड़ दिया जाता है तो कहीं भारी भर कम जुर्माना लगाया जाता है लेकिन दुनिया में एक ऐसा भी देश है जहां शराब पी कर गाड़ी चलाने वाले को मौत की सजा तक दे दी जाती है इस देश को नाम है अलसालवेडोर आपको कह लगता है इस तरह कि जर्म के खिलाफ इतनी सखत सजा सही है या खलत कॉमेंट्स में जरू बताएं लंदन में एक आदमे को अपने खाली जमीन पर बिल्डिंग बनाने की अजासत नहीं मली तो फिर इस आदमी ने अपनी जमीन पर एक टैंक की इजासत मांगी काउंसिल को लगा कि ये एप्लिकेशन सेप्टिक टैंक की लिए है तो काउंसिल ने उसे शक्स को टैंक की इजासत दे दी इजासत मिलने के बाद इस महाशे ने क्या किया उन्होंने एक region T-34 टैंक खरीदा और इसे अपनी property पर लाकर पाक कर दिया और तो टैंक का निशाना उसने उसी city planning office की और कर दिया जहां उसे permission नहीं मिली थी इसे कहते हैं तेरी कहके लूँगा तो दोस्तो ये थे कुछ amazing facts आपको इनमे से कौन साफेक्ट सबसे ज्यादा interesting लगा कॉमेंट्स में जरू बताएं और वीडियो को प्लीज लाइक और शेर जरू करें धन्यवाद